Afghanistan की सत्ता पर Taliban ने कब्जा कर लिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Taliban के लड़ाकों ने Afghanistan के राष्ट्रपति भवन पर भी अपना कब्जा जमा लिया है। Taliban के कब्जा करते ही राष्ट्रपति अशरफ गनी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और देश छोड़कर चले गए हैं। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Taliban ने सत्ता साझा करने का ऑफ़र ठुकरा दिया है और राष्ट्रपति गनी को बाहर का रास्ता दिखाया है। वहीं Afghanistan के उपराष्ट्रपति अमरुल्ला सालेह ने कहा कि वो अपने देश को छोड़कर कहीं बाहर नहीं जाएँगे। तनावपूर्ण हालातों के बीच खबर है कि Kabul एयरपोर्ट पर आग लग गई है। आइए जानते हैं कि Afghanistan में अब तक क्या क्या हुआ। अशरफ गनी के देश छोड़ने के बाद Afghanistan में अब अंतरिम सरकार का गठन किया जा रहा है। रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इस अंतरिम सरकार का चीफ अली अहमद जलाली को बनाया जा रहा है। जलाली Afghanistan के लिए जर्मनी के पूर्व राजदूत रह चुके हैं। Afghanistan पर Taliban के कब्जा करते ही भारतीय राजनयिकों को वापस बुलाया जा रहा है। Kabul से एक एयर इंडिया की एक फ्लाइट दिल्ली लैंड भी कर चुकी है। उस फ्लाइट के ज़रिए 120 यात्री भारत वापस आए हैं। इसके साथ ही कनाडा समेत कई देशों ने Afghanistan में अपने दूतावास को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया है। वहीं अमेरिका ने अपने लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाने के लिए कहा है। कई घंटों से Kabul के बाहरी इलाके में डेरा डाले बैठे Taliban ने इसके कुछ ही समय बाद घोषणा की कि वे शहर के और अंदर प्रवेश करेंगे। अमेरिकी दूतावास से कर्मियों को निकालने के लिए हेलीकॉप्टर दिन भर आसमान में उड़ान भरते दिखे। वहीं परिसर के पास धुआँ उठते भी देखा गया, क्योंकि कर्मचारी महत्वपूर्ण दस्तावेजों को नष्ट कर रहे थे। पश्चिमी देशों के कई अन्य देशों के दूतावास भी अपने लोगों को बाहर निकालने के लिए तैयारी में है। Taliban के प्रवक्ता ने स्थानीय टोलो news से कहा है कि उसके लड़ाके Kabul में घुसेंगे। वो Kabul में जारी बवाल को शांत करेंगे, अराजकता को रोकेंगे और लूटपाट की घटनाओं पर लगाम लगा देंगे। इतना सब कुछ करने की तैयारी कर रहा Taliban ये भी कह रहा है कि पुलिस और आम लोगों को इस कार्रवाई से डरने की जरूरत नहीं है। इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ। हमारे चैनल को SCRIBE करें, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इसी तरह की हर जरूरी खबर आप तक पहुंचती रहे।